नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। तो आज अपन बात करेंगे lpp के कुछ डाउट्स की या कुछ फंडामेंटल कॉन्सेप्ट हैं, उनमें क्या ट्रिक्स यूज होती हैं, उनकी अपन बात करेंगे। जैसे कि अपन ये करने वाले हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रैक्टिस। आप इससे पहले पाँच क्लासेज हैं वो सुपर फास्ट lpp के नाम से हो चुकी हैं। उसमें क्या है कि lpp का जो ये वाला सिलेबस है, आप देखेंगे ये जो पूरा सिलेबस lpp का रिटर्न है, convex set, extreme point, convex cell, इसमें ये सारा सिलेबस कवर हो चुका है। ये वाला पूरा सिलेबस अपन ने कवर कर लिया है, सिर्फ एक मेथड को छोड़ के सिंप्लेक्स मेथड। तो ये वाला मेथड भी कर लेंगे। उसके पहले आज अपन ये जो क्वेश्चन करेंगे, concept of basis, basic feasible solution, formation of linear programming. तो क्या कि जो डाउट है वो कहाँ पे है? डाउट है डिजनरेट solution क्या होते हैं, बेसिक solution क्या होते हैं, और बेसिक फिजिबल solution क्या होते हैं, और ऑप्टिमल solution अपन कैसे फाइंड आउट करते हैं। ये कुछ तीन चार प्रकार के डाउट हैं। तो इस वीडियो में अपन चार से पाँच क्वेश्चन करेंगे। उन क्वेश्चंस के माध्यम से अपने ये सारे डाउट हैं वो क्लियर हो जाएंगे। डेफिनेटली आपको कोई डाउट नहीं रहेगा। और ये जो पांच क्लासेज हैं ये आपको exponential mathematics एप्लीकेशन पे मिल जाएगी। वहाँ से अगर ये पांचों क्लासें आप देखते हैं तो उसके बाद lpp का आपका एक सिंगल क्वेश्चन भी नहीं बचेगा, सारे क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे। कुछ दो चार क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें सिंप्लेक्स मेथड के कुछ रिजल्ट हैं वो पूछे गए। कभी भी सिंप्लेक्स मेथड से lpp सोल्व करना पेपर में नहीं पूछेगा क्योंकि बहुत बड़ा क्वेश्चन बन जाता है, तो वो तो नहीं पूछा गया है। बट क्या पूछा गया है कि सिंप्लेक्स मेथड के कुछ रिजल्ट हैं, आर्टिफिशियल वेरिएबल क्या होता है, स्लेक वेरिएबल, ये सब वेरिएबल टाइप के <clears throat> क्वेश्चन पूछे गए कि वो क्या होता है, कब यूज करते हैं। तो वो एक क्लास में आपको की पॉइंट्स टाइप से वो क्लास करवा दी जाएगी और इस पे बेस्ड अपन क्वेश्चन भी कर लेंगे। तो उसके बाद lpp का कोई भी क्वेश्चन आपका नहीं बचने वाला है। दूसरी बात आप ये देखेंगे कि <clears throat> जो lpp के जो क्वेश्चन आते हैं वो लगभग पाँच से दस क्वेश्चन के बीच में आते हैं। दो हज़ार बाईस वाला पेपर देखेंगे तो उसमें आपसे दस क्वेश्चन पूछे गए और सारे क्वेश्चन इसके ऐसे आते हैं कि आप इजीली कर सकते हो। यानी कि आप थर्टी फाइव से <clears throat> ऐसे बोल सकता हूँ कि ट्वेंटी फाइव से लेके फोर्टी तक जो मार्क्स हैं वो इजीली गेन कर सकते हैं। इसमें ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन यहाँ से नहीं आता है। और कोई भी डाउट रहता है तो आप at the rate exponential mathematics पे पूछ सकते हैं या इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। और आपको इस वीडियो की वॉइस कैसे लग रही है ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। थोड़ा अपन इनिशिएट कराया नया तो आप जरूर बताएं कि कैसा इसका सिस्टम रहा आपके लिए। तो अब अपन सबसे पहले देखते हैं कि lpp क्या है। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जो अपना पहला वीडियो lpp का जो सबके लिए फ्रीली अवेलेबल है, <clears throat> यूट्यूब पे भी है और अपने एप्लीकेशन पे भी है, उसको जरूर देखें। उसके बाद आप इसको देखेंगे तो ज़्यादा समझ आएगा। जैसे lpp की सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म लिखें, कॉम्पैक्ट फॉर्म लिखें तो अपन बोलते हैं z equal to C x और a x less than equal to equal to greater than equal to b, और सारे एक्स आई अपन क्या बोलते हैं, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो, यानी कि नॉन नेगेटिविटी क्या होती है, वेरिएबल में होती है।
इसको अपन ऑब्जेक्टिव फंक्शन बोलते हैं। ये कॉस्ट वैल्यू होती है, ये वेरिएबल होते हैं, ये कांस्टेंट मैट्रिक होती है, ये कॉलम वेक्टर होता है, और बी को भी अपन क्या बोलते हैं, कॉलम वेक्टर बोलते हैं। ये जीरो को अपन जीरो वेक्टर बोलते हैं, जीरो कॉलम वेक्टर बोल देते हैं। ये कोफिशिएंट वेक्टर हो जाती है, और ये अपना क्या है, कॉलम वेक्टर है। तो ये तो जनरल क्या है, नोटेशन है, जो कि मैं आपको फर्स्ट क्लास में भी बता चुका हूँ। <clears throat> अब किसी lpp के solution से क्या मतलब है? lpp का solution बोलने का मतलब है कि any set of value of, मतलब ये अपन को एक्स यहाँ पे z equal to c x दे रखा है, यहाँ पे भी जो कंस्ट्रेंट बोलते हैं इनको, जैसे मान लो आपको लिखा होगा a one x one plus a two x two plus a three x three less than equal to six है, टू है, फोर है, जो भी whatever value of b one b two has been given. तो अपन ऐसा बोलते हैं कि ये जो x one x two x n इनकी वैल्यू निकालते हैं वो क्या होनी चाहिए, इन कंस्ट्रेंट को सेटिस्फाई करनी चाहिए, सेटिस्फाई टू कंस्ट्रेंट। तो any set of value, any set of value of x one x two up to x n which satisfy the given constraint of lpp is called solution of lpp of x1 x2 which satisfies, satisfies constraint. जो भी कंस्ट्रेंट है उनको सेटिस्फाई कर देगी तो वही क्या कहलाएगा, इसका solution कहलाएगा। एक बात, अब बात करते हैं कि फिजिबल solution क्या होता है। फिजिबल solution ये तो क्या है, solution है <clears throat> lpp का। फिजिबल solution वो solution होता है जिसमें साथ में क्या आना चाहिए, नॉन नेगेटिव रिस्ट्रिक्शंस होना चाहिए। जैसे मानो कि आपको x one x two x three की वैल्यू मिली टू माइनस का थ्री फाइव सिक्स सेवन, ये क्या करती है, सारे कंस्ट्रेंट को सेटिस्फाई करता है। तो this is a solution of lpp, but it's not a feasible solution. Feasible solution में क्या होना चाहिए, सारी की value greater than equal to zero होना चाहिए, जैसे two four six seven eight zero. तो ये क्या है, ये किसी lpp का क्या है, फिजिबल solution है, और ये solution तो है ही है, मतलब कि ये solution तो है ही है, सारे कंस्ट्रेंट को सेटिस्फाई करना चाहिए, साथ में क्या कर रहा है, नॉन नेगेटिव कंस्ट्रेंट को भी सेटिस्फाई कर रहा है। जब ये नॉन नेगेटिव कंस्ट्रेंट को सेटिस्फाई कर रहा है, that's why this is feasible solution. अब सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है बेसिक solution, और इसी से रिलेटेड अपन आगे बात करते हैं डीजनरेट और non degenerate. So keep in mind whenever we are talking about basic solution, then we have to think that how many number of equation we have been and how many number of variable in equation. If in system, जो भी आपका सिस्टम है उस सिस्टम में अगर मानो आपके पास क्या है, एन तो वेरिएबल है। अभी एग्जाम्पल भी करेंगे, ये सारी बातें फर्स्ट क्लास में बता चुका हूं, पर एज ए रिकॉल ताकि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ रहे। एन वेरिएबल है, आपके पास क्या है, एम इक्वेशन है। तो इतनी बात तो पता चल गई आपको कि एन वेरिएबल है, एम इक्वेशन है, तो अपन सिर्फ और सिर्फ एम वेरिएबल की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ऐसा बोल सकता हूँ कि then we have to put n minus m variable equal to zero put करना पड़ेगा, उनको जीरो करना पड़ेगा। बाकी जो एम वेरिएबल बच गए उनको अपन क्या कर सकते हैं, इक्वेशन की मदद से सोल्व कर सकते हैं। बट और ये जो एम वेरिएबल होते हैं ना, इन्हीं को अपन क्या बोलते हैं, और इनको सोल्व की जो वैल्यू निकालते हैं ना, इन्हीं वेरिएबल को अपन ऐसे बोलते हैं basic variable. Then we say that जो एम वेरिएबल आएंगे वो क्या होते हैं, बेसिक वेरिएबल। बेसिक वेरिएबल होंगे और उन्हीं से अपन को क्या कैसा solution मिलेगा, बेसिक solution मिलेगा।
ठीक है। बाकी जो एन माइनस एम अपन ने जीरो पुट करे थे वो वेरिएबल क्या कहलाते हैं, non basic variable, non basic variable, ठीक है। इतनी बात समझ आ गई। बट एक चीज और, जैसे मानो suppose that x one plus x two plus x three equal to zero है, एक आपके पास a one x one plus a two x two plus a three x three equal to zero है। इसका मतलब ये कि आपके पास दो तो इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है, तो तीन माइनस दो, एक वेरिएबल को आपको क्या करना पुट करेगा, जीरो पुट करना पड़ेगा। जैसे मानो मैंने एक्स वन को जीरो पुट करा, तो ये जो बाकी जो वेरिएबल बचे x two x three x two x three, इनकी जो मैट्रिक्स बन रही है one one a two a three, इसका डिटर्मिनेंट क्या होना चाहिए, नॉन जीरो होना चाहिए, तभी आप बोलोगे कि बेसिक solution है वो एग्जिस्ट कर रहा है, अदरवाइज बेसिक solution है वो एग्जिस्ट नहीं करता है। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आपके पास सिस्टम में एन इक्वेशन है, सॉरी एन वेरिएबल है, एम इक्वेशन है, तो आपने एन माइनस एम वेरिएबल को जीरो पुट कर दिया, बट जो एम वेरिएबल बचे उनके करस्पॉन्डिंग जो मैट्रिक्स बची उसका डिटर्मिनेंट क्या होना चाहिए, नॉन जीरो होना चाहिए, तभी अपन बेसिक solution फाइंड आउट कर पाएंगे। और जो एम वेरिएबल अपन इक्वेशन की मदद से निकालते हैं, सोल्व करके find out value find out करते हैं, उन एम वेरिएबल को अपन क्या बोलते हैं, बेसिक वेरिएबल बोलते हैं। और जो एन माइनस एम वेरिएबल अपन जीरो पुट करते हैं <clears throat> उनको अपन क्या बोलते हैं, नॉन बेसिक वेरिएबल बोलते हैं। तो ये तो कॉन्सेप्ट हो गया बेसिक और नॉन बेसिक वेरिएबल का। अब बात करते हैं डीजनरेट solution की। अगर मानो आपके पास एन माइनस एम वेरिएबल तो जीरो थे, एम वेरिएबल अपन ने सोल्व करके निकाले, ठीक है, ये जो एम वेरिएबल निकाले इसमें से अगर, यानी कि ये कैसे वेरिएबल है, ये बेसिक वेरिएबल है, अगर इसमें से कोई भी एक जीरो हो जाता है ना तो अपन बोल सकते हैं डीजनरेसी आ गई, यानी कि अपभ्रष्टता हो गई, इसको हिंदी में बोलते हैं अपभ्रष्ट हल, तो डीजनरेट solution. यानी कि मैं ऐसा बोल सकता हूं, if at least one of the basic variable, one of the basic variable at zero level, at zero level बोलने का मतलब एट एक जीरो आ गया उसमें, zero level, then it's called degenerate solution, then it's called degenerate solution. ये सारी बात मैं पहले बता चुका हूं, बट आपको रिकॉल करने के लिए कि एन माइनस एम वेरिएबल अपने जीरो पुट करे थे, वो तो जीरो पुट कर ही दिए, बाकी जो एम बचे उनको अपन सोल्व करके निकालते हैं, उनको बेसिक वेरिएबल बोलते हैं। आपने एम वेरिएबल को सोल्व करके निकाला बाय इक्वेशन और उसमें से भी कोई जीरो आ गया, किसी x one x two x three की वैल्यू जीरो आ गई, तो वो कैसा बन जाएगा, डीजनरेट solution बन गया, otherwise non degenerate, otherwise non degenerate. ठीक है, ये बात समझ आ गई। अब एक बात और, एक बात और क्या कि अगर ये तो क्या आ गया नॉन डीजनरेट, डीजनरेट की बात होगी। अब अपन बोलते हैं ऑप्टिमल solution, तो keep in mind optimal solution आपको मिलेगा हमेशा बेसिक फिजिबल solution से, यानी कि जो solution कैसा होगा, बेसिक भी होगा बेसिक होने का पता चल गया, फिजिबल होने का मतलब नॉन नेगेटिविटी होगी। तो कोई बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन है वही ऑप्टिमल बनाएगा। और ऑप्टिमल बोलने का मतलब है कि जैसी lpp आपको गिवन है वो भले मैक्सिमाइज की होगी या मिनिमाइज की, तो जो सॉल्यूशन उसको मैक्सिमाइज बना देगा तो वो उसका ऑप्टिमल बन जाएगा, और अगर lpp मिनिमाइजेशन की है तो जो सॉल्यूशन उसको मिनिमम बना देगा वो इसका क्या बन जाएगा, ऑप्टिमाइजेशन बन जाएगा, ऑप्टिमल सॉल्यूशन बन जाएगा। तो ये तो अपन ने बात कर ली टाइप ऑफ सॉल्यूशन की, the solution which optimize the objective function which called is optimal solution. जैसे मानो आपको जेड जो भी दे रखा हो, जो भी कंडीशन इस पर लगा रखी है मैक्सिमाइज या मिनिमाइजेशन की, तो जो सॉल्यूशन उसकी फुलफिल कर देगा वही क्या बन जाएगा, इसका ऑप्टिमल सॉल्यूशन बन जाएगा। तो ये तो अभी अपन ने टाइप ऑफ सॉल्यूशन की बात कर ली, या इसको मैं ऐसे बोल सकता हूँ the solution which optimize, optimize the objective function, objective function, यानी जो जेड दे रखा है जिसको ऑप्टिमाइज कर देगा वही क्या बन जाएगा, इसका ऑप्टिमल सॉल्यूशन बन जाएगा। और अपन पढ़ रहे हैं linear programming, keep in mind linear programming, तो जो ऑब्जेक्टिव फंक्शन होता है ना वो हमेशा क्या होना चाहिए, लीनियर होना चाहिए। तो ऐसा क्वेश्चन 2020 में पूछा, टू में पूछा गया कि which of the following is linear programming. तो लीनियर प्रोग्रामिंग के लिए ऑब्जेक्टिव फंक्शन कैसा होना चाहिए आपका, लीनियर। उसमें एक ऑप्शन है जिसमें एक्स वन एक्स टू लिख रखा है तो ये लीनियर नहीं है। एक में एक्स वन स्क्वायर कुछ लिखा हुआ है, एक्स टू स्क्वायर कुछ लिखा हुआ है, तो वो लीनियर नहीं है। तो ये ध्यान रखना आपको कि ऑब्जेक्टिव फंक्शन कैसा होना चाहिए, लीनियर होना चाहिए। <clears throat> और जो सॉल्यूशन ऑब्जेक्टिव फंक्शन को ऑप्टिमाइज कर देगा वो क्या बन जाएगा, उसका ऑप्टिमल सॉल्यूशन। तो ये तो क्या है इसका फंडामेंटल बेसिक कॉन्सेप्ट। अगर आपको ये टर्मिनोलॉजी समझ आ गई तो अब आप क्वेश्चन को कहीं पे भी नहीं छोड़ने वाले हो। तो अ-, अब अपन क्या करेंगे, इसके क्वेश्चंस करेंगे। इसके बाद भले आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की सोल्व करो, भले बीएचयू की सोल्व करो, भले कोई भी क्वेश्चन सोल्व करो, lpp का सॉल्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चन आपका गलत नहीं होगा, क्योंकि सब जगह यही कॉन्सेप्ट लगेगा। तो अपन क्वेश्चन से एक एक करके समझते हैं। जैसे मानो lpp दे रखी है आपको x one plus two x two plus x three equal to four और two x one plus x two plus x three equal to five, ठीक है। अब आपको इस lpp को सोल्व करना है कि कितने तो इसके पास ऑप्टिमल सॉल्यूशन होंगे, सॉरी कितने बेसिक सॉल्यूशन होंगे, कितने फिजिबल सॉल्यूशन होंगे, कैसे क्या सिस्टम होगा, तो अपन इसको एक एक करके सोल्व करेंगे। <clears throat> आपको दे रखा है x one plus two x two plus x three equals to four और two x one plus x two plus x three equal to five, ठीक है। यहाँ पे नंबर ऑफ वेरिएबल कितनी है, तीन, नंबर ऑफ इक्वेशन कितनी है, दो। तो अपन को क्या करना पड़ेगा, एन माइनस, अब पहली बात तो ये भी मैं एक चीज़ और बताता हूँ कि number of maximum basic solution, basic solution इसको हिंदी में बोलते हैं आधारी हलों की संख्या। Number of basic solution equal to N C M होती है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, three C two equals to three. तो मैक्सिमम क्या होगी, नंबर ऑफ बेसिक सॉल्यूशन, अधिकतम कितने तीन बेसिक सॉल्यूशन हो सकते हैं, मैक्सिमम तीन हो सकते हैं। जरूरी नहीं है कि तीन मिले, <clears throat> बट बट अपन ऐसा बोल सकते हैं कि मैक्सिमम जो बेसिक solution मिलेंगे वो तीन मिल सकते हैं। हो सकता है कई बार कोई मिले ही नहीं, बट तीन मिल सकते हैं, मैक्सिमम तीन मिल सकते हैं। क्योंकि तीन कब नहीं मिलेंगे, जब कोई ना कोई जो बेसिक वेरिएबल है उसके करस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट क्या बन जाएगा, जीरो। अगर डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है तो आपको बेसिक solution गारंटेड मिलेगा, अदरवाइज वो बेसिक solution नहीं होगा। तो मैक्सिमम कितने हो सकते हैं, थ्री सी टू थ्री हो सकते हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि एन वेरिएबल है, एम इक्वेशन, तो अपन एन माइनस एम वेरिएबल को जीरो पुट करते हैं, यानी कि थ्री माइनस का two equals to one variable को अपन क्या पुट करेंगे, जीरो पुट करेंगे। तो अपन पहला केस ले लेते हैं कि जब अपन क्या करते हैं कि let x one equals to zero, x one को जीरो पुट कर लेते हैं केस फर्स्ट में। जब एक्स वन को जीरो पुट करेंगे तो अपनी इक्वेशन क्या बन जाएगी, two x two plus x three equals to four and x two plus x three equals to five. अब देखो ये कोफिशिएंट की मैट्रिक क्या बन रही है, टू वन वन, ये वाली मैट्रिक टू वन वन वन। तो इसका डिटर्मिनेंट क्या आ रहा है, वन आ रहा है, जो कि नोट इक्वल टू जीरो, इसका मतलब बेसिक solution क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। तो ये कंडीशन है बेसिक solution एग्जिस्ट कराने के लिए, तो ये solution एग्जिस्ट कर जाएगा। अब यहाँ से अगर अपन सोल्व करते हैं तो यहाँ से घटा देंगे तो एक्स टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस का वन आ जाएगी। और जैसे ही आप x two equals to minus का वन पुट कर दोगे तो एक्स थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, सिक्स आ जाएगी। तो यहाँ से आपको बेसिक solution क्या मिल गया, बेसिक solution मिल गया जीरो माइनस का one and six. This is the first basic solution, ठीक है। ये पूरा सोल्व मैं इसलिए करके बता रहा हूँ कि आपका ये कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए और कोई डाउट रहे नहीं। तो पहला solution तो क्या आ गया, जीरो माइनस वन सिक्स, इसका बेसिक solution आ गया, <clears throat> ठीक है। अब अपन नेक्स्ट केस में क्या कर लेते हैं, let x two equals to zero. जब अपन एक्स टू जीरो करेंगे तो अपने पास इक्वेशन क्या बनेगी, x one plus x three equals to four, two x one plus x three equals to five, यानी कि x one plus x three equals to four और ये क्या बन जाएगी, two x one plus x three equals to five. अब यहाँ पे भी आप चेक कर लो, ये मैट्रिक्स बन रही है वन वन टू वन, तो इसका डिटर्मिनेंट क्या आ रहा है, which is equals to minus one not equal to zero, this implies basic solution exist. तो यहाँ पे भी बेसिक solution क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। इसको घटा देंगे तो minus x one equals to minus one, this implies x one की वैल्यू क्या आ गई, वन, और जैसे ही आप एक्स वन की वैल्यू वन पुट कर देते हो तो एक्स थ्री की वैल्यू क्या आ जाएगी, थ्री आ जाएगी, ठीक है। तो अपने पास दूसरा बेसिक solution क्या आ जाएगा, वन जीरो और थ्री, ठीक है। दो केस हो गए, let x three equal to zero. जब आप एक्स थ्री को जीरो पुट कर दोगे इसमें तो x one plus two x two equals to four, two x one plus x two equals to, यानी कि अपने पास इक्वेशन बन जाएगी अब इस केस में x one plus two x two equals to four and two x one plus x two equals to five. अब देखो इसका डिटर्मिनेंट देखो, ये वाली मैट्रिक्स कैसी बन रही है, वन टू टू वन, तो इसका डिटर्मिनेंट भी क्या है, माइनस का थ्री, जो कि नॉट इक्वल टू जीरो, तो बेसिक solution एग्जिस्ट करेगा। इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से भी आपको क्या निकालनी पड़ेगी, एक्स वन एक्स टू की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो अब क्या करें, एक को दो से मल्टीप्लाई कर दो, जैसे मान इसको दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो यहाँ से फोर एक्स वन तो थ्री आ जाएगा, ये दस चौदह, तो यहाँ से क्या मिलेगा, three x one equals to six. तो यहाँ से एक्स वन की वैल्यू कितनी आ गई, दो आ गई। जैसे आप एक्स वन की वैल्यू टू पुट कर दोगे तो एक्स टू की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी।
चार एक पाँच, ठीक है। तो यहाँ से solution क्या मिलेगा आपको, two comma one comma zero. तो अब क्या हो सकता था, <clears throat> यहाँ पे ये हो सकता था कि आपने एक वेरिएबल जीरो लेके पुट, आप एक्स टू को जीरो लेके चल रहे हैं, एक्स वन और एक्स थ्री की वैल्यू आ रही है, एक्स थ्री को जीरो लेके चल रहे हैं, एक्स वन और एक्स टू की वैल्यू आ रही है। यहाँ पे आपने एक्स वन को जीरो पुट करा, एक्स टू और एक्स थ्री की वैल्यू आ गई। अब केस ऐसा भी बन जाता कि किसी ना किसी केस में ये जो डिटर्मिनेंट अपन निकाल रहे हैं ना मैट्रिक्स का, ये जीरो आ जाता, तो इसमें से भी कोई वेरिएबल, ये जैसे दोनों वेरिएबल अपन ने फाइंड आउट करे, यहाँ से अगर कोई जीरो आ जाता ना तो वो solution कैसा बन जाता, वो solution सपोज that ये solution ऐसा निकल के आता वन जीरो जीरो, तो इस solution को अपन क्या बोलते हैं, डीजनरेट solution बन जाता है ये। और ये वाले कैसे हैं, नॉन डीजनरेट, क्योंकि कोई डीजनरेसी यहाँ पे पैदा ही नहीं हुई, कोई डीजनरेसी यहाँ पे बनी नहीं। क्यों नहीं बनी, क्योंकि यहाँ पे एक्स वन एक्स थ्री की वैल्यू क्या आ रही है, नॉन जीरो आ रही है। अगर बेसिक वेरिएबल में से कोई जीरो हो जाए तो उसको अपन क्या बोलते हैं, डीजनरेट solution. अब यहाँ पे एक्स टू कैसा है, नॉन बेसिक वेरिएबल है, और ये एक्स वन और एक्स थ्री कैसे है, बेसिक वेरिएबल है। तो अब मैं एक बार आपको पूरे solution लिख देता हूँ, यानी कि मैं ऐसे बोलता हूँ कि बेसिक solution, बेसिक solution अपने को तीनों केसेस में मिले। क्यों मिले तीनों केसेस में, क्योंकि किसी भी केस में डिटर्मिनेंट क्या नहीं आया, जीरो नहीं आया। तो अपने पास जो बेसिक solution मिले वो पहला मिला जीरो माइनस वन सिक्स, दूसरे वाले में अपने को मिला वन जीरो थ्री, तीसरे वाले में अपने को मिला टू वन जीरो। ठीक है, इस केस में ये जो जीरो है इसको अपन बोलते हैं नॉन बेसिक वेरिएबल, वेरिएबल। और ये दोनों कैसे हैं, ये दोनों हैं बेसिक वेरिएबल। अगर कोई बेसिक वेरिएबल में से जीरो हो जाता तो वो solution कैसा बन जाता, डीजनरेट। यहाँ पे ये कैसा है, बेसिक वेरिएबल, ये कैसा है, बेसिक वेरिएबल, ये वाला नॉन बेसिक वेरिएबल, एन बी का मतलब नॉन बेसिक वेरिएबल, इसमें ये बेसिक वेरिएबल, ये वाला बेसिक वेरिएबल, और ये वाला कैसा है, नॉन बेसिक वेरिएबल। ये तो सारे कैसे हैं, बेसिक solution है। अब आपको कोई पूछे कि इसमें से बेसिक फिजिबल solution कौन सा है, अगर मैं ऐसा लिखता हूं बेसिक फिजिबल solution, जब भी सुसंगत, फिजिबल को बोलते हैं सुसंगत, जब भी सुसंगत की बात आती है तो नॉन नेगेटिव होना चाहिए, यानी कि greater than equal to zero वाला कॉन्सेप्ट आना चाहिए, <clears throat> जो कंस्ट्रेंट है वो नॉन नेगेटिविटी को सेटिस्फाई करना चाहिए। तो इस केस में आपके पास मिलते one zero three and two one zero. तो ये वाले solution कैसे हैं, बेसिक solution है। और अगर मैं बोलता नॉन डीजनरेट और बेसिक solution, बेसिक solution तो सारे ही हैं, क्योंकि आपने देखा कि सारे के सारे बेसिक solution मिल रहे हैं, किसी भी केस में डिटर्मिनेंट जीरो नहीं हुआ, तो नॉन जीरो आने पे आपको पता है कि बेसिक solution है वो एग्जिस्ट करेगा। और ये वेरिएबल कैसे कहलाएंगे, बेसिक वेरिएबल। अगर बोलता नॉन डीजनरेट बेसिक solution तो सारे के सारे क्या बन जाते, नॉन डीजनरेट बेसिक solution बन जाते, zero minus one six one zero three और टू वन जीरो। तो ये क्या बन जाते हैं आपके नॉन डीजनरेट solution. अगर बोलता डीजनरेट solution Degenerate solution. तो इस केस में कोई भी डीजनरेट solution एग्जिस्ट नहीं कर रहा, क्योंकि सारे के सारे बेसिक वेरिएबल कैसे हैं, नॉन जीरो हैं। अगर कोई भी बेसिक वेरिएबल जीरो बन जाता उस केस में क्या मिलते हैं आपको, डीजनरेट solution मिलते हैं। सो आई होप आपको basic solution, basic feasible solution, non degenerate basic solution, degenerate basic solution का कॉन्सेप्ट है वो समझ आया होगा। इसमें कहीं पे भी कोई डाउट आपको नहीं होना चाहिए। क्यों क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि अपने सारी चीज़ एक एक एग्जांपल से देखिए, पहले सारी कॉन्सेप्ट देखें। आप lpp का पहला वीडियो अपना डाला हुआ है वो जरूर देखें, फिर आप इस वीडियो के बाद सारे solution से रिलेटेड क्वेश्चन कर सकते हैं, कहीं कोई डाउट नहीं आएगा। अब आपको मैं चार पांच क्वेश्चन और करा देता हूँ ताकि आपका कॉन्सेप्ट है वो एकदम दिमाग में घुस जाए, खोपड़ी में फिट बैठ जाए, बाहर निकले ही नहीं। Which one of the following is a degenerate basic feasible solution in a system of two equation with five unknown? अब देखो यहाँ पे इक्वेशन n इक्वल्स टू कितने हैं, फाइव है, m इक्वल टू कितना है, टू है। इसका मतलब क्या होगा, n minus m which is equals to five minus two equal to three. Three variable must be zero, three variable equal to zero. अपन तीन वेरिएबल को जीरो पुट करेंगे तो पहले वाले में तो भैया ये तो पॉसिबल ही नहीं, बेसिक solution ही नहीं है ये तो, ये बेसिक solution हो सकता है, बेसिक हो सकता है, बट अपने को पूछा है क्या, डीजनरेट। डीजनरेट ये तो इसका मतलब क्या होगा कि मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि number of non basic variable equal to basic variable equal to three. Non basic कौन से होते हैं जिनको अपन जीरो पुट करते हैं, और बेसिक वेरिएबल कितने होंगे, दो होंगे जिनको अपन वैल्यू फाइंड आउट करके सॉल्व आउट करेंगे, जिनको अपन निकालेंगे। तो तीन वेरिएबल तो जीरो आने चाहिए, तो इसमें से तीन वेरिएबल जीरो नहीं है, इसमें तीन वेरिएबल, इसमें चार वेरिएबल जीरो है और इसमें भी चार वेरिएबल जीरो है। तो इसका मतलब ये भी कैसा है, डीजनरेट solution है, और ये भी कैसा है, डीजनरेट है। डीजनरेट क्यों हुआ? क्योंकि आपको पता है कि बेसिक वेरिएबल दो होंगे जिनको आप सोल्व आउट करके निकालोगे, और कोई वेरिएबल अगर बेसिक वेरिएबल में से जीरो बन जाता है तो उसी को अपन क्या बोल देते हैं, डीजनरेट बोल देते हैं। इसका मतलब ये दोनों तो पॉसिबल नहीं, क्योंकि ये तो कैसा है, इसको तो मैं बोल सकता हूँ डायरेक्ट ये कैसा है, नॉन डीजनरेट है, non degenerate basic solution. But आप ऑप्शन क्वेश्चन को पढ़ो, is a degenerate basic feasible होने का मतलब नॉन नेगेटिविटी कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई होना चाहिए। तो इस केस में क्या हो रहा है, नॉन नेगेटिव कंस्ट्रेंट सेटिस्फाई हो रहा है, तो इसका मतलब इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ। अगर वो सिर्फ ऐसा बोलता है which of the following is a degenerate basic solution, इसको हटा देता तो सी और डी दोनों करेक्ट हो जाते। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पे number of non basic variable तो तीन आएंगे, बेसिक वेरिएबल दो आएंगे, और अपन डीजनरेट solution उसी को बोलते हैं जिसमें बेसिक वेरिएबल क्या बन जाए, जीरो बन जाए। बेसिक वेरिएबल इसमें भी जीरो बन रहा है, एक बेसिक वेरिएबल इसमें भी जीरो बन रहा है, तो इस वजह से क्या हो गया यहाँ पे ये दोनों के दोनों डीजनरेट solution है। बट इसने पूछा बेसिक फिजिबल भी होना चाहिए साथ में, तो फिजिबल ये वाला नहीं है, ये वाला फिजिबल, तो इसलिए डी ऑप्शन करेक्ट। तो इसलिए एक एक लाइन, एक एक वर्ड का मीनिंग आपको पता होगा तो आपको क्वेश्चन को उड़ा दोगे, छोड़ोगे भी नहीं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब इसमें क्वेश्चन को घुमा दिया, Which of the following is not a non-degenerate basic solution in a system of two equation with four unknown? इसका मतलब क्वेश्चन की लैंग्वेज को समझो, not a non degenerate मतलब कि जो नॉन डीजनरेट नहीं है, जब नॉन डिजनरेट नहीं, इसका मतलब क्या पूछना चाह रहा है, डिजनरेट पूछना चाह रहा है। तो डिजनरेट बेसिक solution कौन सा है इसमें से बताना है कि नॉट ए नॉन डिजनरेट, मतलब नॉन डिजनरेट नहीं होना चाहिए। तो नॉन डिजनरेट नहीं होना चाहिए मतलब डिजनरेट होना चाहिए। और डिजनरेट कब होगा? डिजनरेट तभी होता है जब at least one basic variable must be zero, at least one basic variable equal to zero. अब अपने पास दो इक्वेशन है, दो अननोन है, यानी कि एन की वैल्यू तो कितनी है, चार है, एम की वैल्यू दो है, तो n minus m equal to four minus का two equal to two equal to, मतलब दो वेरिएबल जीरो होने चाहिए और दो वेरिएबल जीरो होंगे तो देखो इसमें दो वेरिएबल जीरो, इसमें दो वेरिएबल जीरो, ये तो सारे कैसे हैं, नॉन डिजनरेट है, नॉन डिजनरेट है। क्यों? क्योंकि दो वेरिएबल जीरो चलेंगे, बाकी दो वैल्यू अपन फाइंड आउट करके निकालेंगे, उनको क्या बोलेंगे, बेसिक वेरिएबल। <clears throat> ये भी कैसा है, नॉन डिजनरेट है। बट ये वाला कैसा हो गया, इसमें एक बेसिक वेरिएबल जीरो हो गया, क्योंकि अपने पास बेसिक वेरिएबल कितने हैं, दो हैं, और नॉन बेसिक वेरिएबल कितने हैं, दो हैं। अब बेसिक वेरिएबल में से अगर कोई भी बेसिक वेरिएबल जीरो हो जाता है तो उस केस में solution कैसा बन जाता है, डिजनरेट बन जाता है। तो ये वाला कैसा है, डिजनरेट है, या इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, नॉट ए नॉन डिजनरेट। तो ये solution कैसा है, नॉट ए नॉन डिजनरेट। अगर आपको किसी भी स्टेप में कहीं पे भी कोई दिक्कत है तो वो टाइम आप कमेंट में पिन कर दीजिएगा, आपको उसका डेफिनेटली solution मिलेगा। या आप at the rate exponential mathematics Telegram channel पर भी जा सकते हैं, या आप सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम के सर्च बार में जाके एमएससी एंट्रेंस मैथ, तो वहाँ पे भी आपको solution जरूर मिलेगा। और ये जो क्लास चल रही है इसकी जो आपको ये पीपीटी है, इसकी पीडीएफ अपने exponential mathematics एप्लीकेशन जो गूगल प्ले स्टोर पे अवेलेबल है वहाँ से डाउनलोड करोगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं इस पीपीटी को, इस पीडीएफ को। तो आपको ये लिखने की भी जरूरत नहीं रहेगी, बस कॉन्सेप्ट आपको समझना है। तो ये वाला कैसा हो गया, not a non degenerate basic solution. अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कि the basic solution with x three as a non basic variable. आपको हर स्टेप को समझना है। एक्स थ्री कैसा है, नॉन बेसिक वेरिएबल, इसका मतलब एक्स थ्री कैसा होगा, जीरो। जो जीरो पुट करते हैं उसी को अपन क्या बोलते हैं, नॉन बेसिक वेरिएबल। जिनकी वैल्यू निकालते हैं उनको अपन क्या बोलते हैं, बेसिक वेरिएबल। इसका मतलब आपको क्या करना है, एक्स थ्री की वैल्यू जीरो पुट करनी है और इसको एक्स वन एक्स टू की वैल्यू निकालनी है। तो पुट कर दो भैया एक्स थ्री को जीरो। जैसे ही आप x three equal to zero put करो अपने पास क्या बनेगा, four x two minus x three equal to three और two x two plus three x three equal to four. यानी कि इसको आपको क्या करना है, दो से मल्टीप्लाई करना है फिर घटाना है। तो ये क्या बनेगा, <coughs> आठ और ये बनेगा छः, घटा देंगे तो माइनस का nine x three equals to minus का फाइव। यहाँ से एक्स थ्री की वैल्यू क्या आ गई, फाइव बाई नाइन आ गई। सॉरी, ये एक्स थ्री को तो जीरो ही पुट करना है ना, एक सेकेंड, क्योंकि x three as a non basic variable, तो एक्स थ्री को तो आपको क्या करना पड़ेगा, जीरो पुट करना पड़ेगा एक्स थ्री को। एक सेकेंड भैया, अपन ने एक्स वन को जीरो पुट कर दिया, जबकि एक्स थ्री को क्या करना है, जीरो पुट करना है। ठीक है, तो एक्स थ्री को जीरो पुट कर देते हैं अपने, क्या है, तो x one plus four x two which is equals to three और five x one plus two x two equal to four. अब इस केस में इसको दो से गुणा कर दो तो x one plus four x two which is equals to three and ये क्या बन जाएगा, दस x one plus four x two equals to eight minus minus, तो यहाँ से माइनस का nine x one equals to minus का फाइव, तो एक्स वन की वैल्यू कितनी आ गई, फाइव बाई नाइन आ गई। अब देख लो <clears throat> इसमें एक्स वन की वैल्यू फाइव बाई नाइन है और जैसे आप x one equal to five by nine put करोगे तो एक्स टू की वैल्यू इलेवन बाई एटीन आ जाएगी, ये वाला ऑप्शन। <clears throat> अब हो सकता था कि एक्स टू की वैल्यू जीरो आ जाए, जब एक्स टू की वैल्यू जीरो आ जाती है तो solution कैसा बन जाता है, डीजनरेट। बट आपको किसी भी ऑप्शन में एक्स टू की वैल्यू नॉन जीरो है, एक्स वन की वैल्यू फाइव बाई नाइन सिर्फ इसी ऑप्शन में है। तो जैसे एक्स वन की वैल्यू फाइव बाई नाइन यहाँ पे पुट करेंगे आपके पास एक्स टू की वैल्यू इलेवन बाई एटीन आ जाएगी और एक्स थ्री आपको जीरो लेना ही है, x three as a non basic variable. तो इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन को भी आप सोल्व कर सकते हैं। तो इसका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। अगर किसी भी स्टेप में किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो डाउट रखना नहीं है, पूछना है। अब चलते हैं आगे, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जब आपका कॉन्सेप्ट, अगर आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो सारी ट्रिक्स आपको समझ आ जाएगी, सारे आप टाइम मैनेजमेंट वाला काम कर लोगे। जब आपको कॉन्सेप्ट ही नहीं पता है कि क्वेश्चन को सोल्व कैसे करना है तो आप पेन चलाते रहो, क्वेश्चन को देखते रहोगे, समझ ही नहीं आएगा। जब कॉन्सेप्ट पता होगा तो आप ऑप्शन से भी कर सकते हो, क्वेश्चन को टाइम भी बता सकते हो, क्या ट्रिक लगनी है वो भी आपको समझ आ जाएगी। बट सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, कॉन्सेप्ट का समझ में आना। तो वो आपको समझ आ गया तो सारे क्वेश्चन आप इजीली कर दोगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्या बोलते हैं कि the number of basic solution to the system. अब देखो इस सिस्टम के पास बेसिक solution, तो सबसे पहली कंडीशन यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी है, नंबर ऑफ वेरिएबल कितने हैं, चार है, नंबर ऑफ इक्वेशन कितने हैं, दो हैं। तो एन माइनस एम वेरिएबल को अपन क्या पुट करेंगे, इक्वल टू जीरो पुट करेंगे। तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, बेसिक solution एग्जिस्ट करने के लिए जो मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट आना आना चाहिए वो क्या आना चाहिए, नॉन जीरो आना चाहिए, corresponding to basic variable, corresponding to basic variable. ठीक है, दो वेरिएबल जीरो पुट करने हैं आपको। <clears throat> और एक बात कि मैक्सिमम बेसिक solution कितने हो सकते हैं, एन सी एम, यानी कि four C two equal to six. तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये वाला ऑप्शन भी पॉसिबल नहीं है, ये वाला भी पॉसिबल नहीं है, बचे दो, फोर और सिक्स। अब देख लो कि किस केस में डिटर्मिनेंट अगर जीरो बन जाता है तो वहां पे बेसिक solution एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो अब देख लेते हैं किस केस में बन रहा है जीरो। अब देखो यहाँ पे अगर आप एक्स वन को जीरो करो, एक्स टू को जीरो करो, तो ये दोनों सोल्व कर लो। सपोज दैट मैंने क्या करा, दो वेरिएबल तो जीरो पुट करने पड़ेंगे ना, x one x two equal to zero, then अपने पास क्या बनेगा, एक्स थ्री और एक्स फोर गिव solution. तो अपने को क्या मिलेगा, बेसिक solution मिल जाएगा, यहाँ से कोई दिक्कत नहीं है। जब आप एक्स वन और एक्स थ्री को जीरो पुट करो, इसको जीरो पुट करा, इसको जीरो पुट करा, तो अपने पास इक्वेशन बनेगी। देखो अगले पेज पर लिख देता हूँ, जब आप x one and x three को जीरो पुट करते हैं जब आपने एक्स वन और एक्स टू को जीरो पुट करा तो ये वाले, ये देखो इसको, ये मैट्रिक्स क्या है, नॉन जीरो, छः तीन अट्ठारह माइनस का सोलह, डिटर्मिनेंट नॉन जीरो, तो यहाँ से बेसिक solution आपको मिल जाएगा। जब आप क्या कर रहे हो, एक्स वन और एक्स थ्री को जीरो पुट कर रहे हो तो ये क्वेश्चन बनेगी four x two plus eight x four minus का थ्री एक्स टू माइनस का six x four, four x two plus eight x four, four x two plus eight x four equal to seven और माइनस का थ्री एक्स टू माइनस का six x four equal to thirteen, यही है ना, देख लेते हैं एक बार, three x two six x four equal to thirteen. अब देखो ये माइनस का छः चौक चौबीस और ये प्लस, तो यहाँ से जो डिटर्मिनेंट है ना फोर एट माइनस का थ्री माइनस का सिक्स, ये क्या आ रहा है, इक्वल टू जीरो आ रहा है। This implies basic solution does not exist. तो यहाँ से जब आप एक्स वन एक्स थ्री को जीरो कर रहे हो तो आपको जो एक्स टू और एक्स फोर है यहाँ से क्या नहीं मिल रहा है, बेसिक solution नहीं मिल रहा है। इसका मतलब ये तो कंफर्म हो गया कि यहाँ से छः तो नहीं मिलेंगे, तो ये वाला भी गया, बच्चे चार। अब एक और देख लो किस केस में डिटर्मिनेंट जीरो हो रहा है, जब आप एक्स टू और एक्स फोर को जीरो पुट करोगे तो देख लो ये भी जीरो हो रहेगा। सपोज दैट मैं क्या कर रहा हूँ, एक्स टू और एक्स फोर को जीरो पुट कर रहा हूँ। जैसे आप एक्स टू एक्स फोर को जीरो पुट करोगे तो केस में three x one plus three x three, three x one plus three x three equal to seven और two x one plus two x three equal to thirteen, two x one plus two x three equal to thirteen. यहाँ से देखो डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स बनेगी तीन तीन दो दो, तो ये क्या बन रही है, जीरो बन रही है। This implies x one x three does not give basic solution. तो दो solution नहीं मिल रहे, बाकी केस में अपन को क्या मिलेंगे, बेसिक solution. क्योंकि बेसिक solution का बोलने का मतलब यही है कि जब आप एन माइनस एम वेरिएबल को जीरो पुट करते हो तो बाकी जो आपके पास एम वेरिएबल बचते हैं उनके करस्पॉन्डिंग आप जो मैट्रिक्स बनाते हो उसका डिटर्मिनेंट क्या आना चाहिए, नॉन जीरो आना चाहिए। <coughs> तो यहाँ पे अपन ने एन माइनस एम वेरिएबल यानी कि एक्स टू और एक्स फोर को आपने जीरो पुट करा, बाकी जो दो वेरिएबल बचे एक्स वन और एक्स थ्री, इसके करस्पॉन्डिंग आपने मैट्रिक्स बनाई, उसका डिटर्मिनेंट क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। तो यहाँ से आपको बेसिक solution नहीं मिलने वाला, एक यहाँ से नहीं मिलने वाला, तो ये दो बेसिक solution नहीं मिलेंगे। बाकी आप दो वेरिएबल को पुट जीरो, जीरो पुट करोगे, बाकी दो को सोल्व करोगे तो वहाँ से आपको बेसिक solution मिलेंगे। अब हो सकता है वो बेसिक solution क्या हो सकते हैं, डिजनरेट भी हो सकता है, नॉन डिजनरेट भी हो सकता है, बट क्वेश्चन में ऐसा पूछा नहीं, इसने पूछा कि नंबर ऑफ बेसिक solution कितने होंगे, तो नंबर ऑफ बेसिक solution हो जाएंगे सिक्स माइनस का two which is equal to four. तो इस केस में इसके पास चार ही बेसिक solution मिलेंगे, क्योंकि दो केस में क्या हो रहा है, डिटर्मिनेंट जीरो हो रहा है। जब डिटर्मिनेंट जीरो होगा तो वहां पे आपको बेसिक solution नहीं मिलेगा। That's why the answer is four. So I hope you got the this question. अगर इसमें कोई भी डाउट है तो जरूर पूछा। अब एक लास्ट क्वेश्चन और है वो कर लेते हैं ताकि आपके ऐसे डाउट रहे ही नहीं। Number of basic solution of the following linear equation. देख लो भैया यहाँ पे क्या है कि नंबर ऑफ बेसिक solution पूछे कि कितने होंगे, four x one plus two x two और ये यहाँ पे क्या है फोर है, ठीक है।
<clears throat> तो एन इक्वल्स टू फोर है, एम इक्वल्स टू कितना है, टू है, तो n minus m equals to भी टू आएगा। तो दो number of basic variable equals to two और नॉन बेसिक वेरिएबल भी इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। अब दो को जीरो पुट कर दो, सपोज दैट आपने एक्स वन एक्स टू को जीरो पुट करा तो आपके पास वैल्यू बच गई थ्री एक्स थ्री माइनस का एट एक्स फोर और फोर एक्स थ्री माइनस का सिक्स एक्स फोर, ठीक है, equal to six equals to eight. तो देखो छः तेरी अट्ठारह, मैट्रिक्स क्या बन रही है, थ्री माइनस का एट, फोर माइनस का सिक्स। इसका डिटर्मिनेंट कैसा है, नॉन जीरो, तो गिव्स बेसिक solution. तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, एक्स थ्री एक्स फोर है वो बेसिक solution देते हैं। जैसे आप अगले वाले केस पे चलते हैं, एक्स वन एक्स टू को जीरो पुट करा, अब आप एक्स वन और एक्स थ्री को जीरो पुट कर दो तो आपके पास इक्वेशन आएगी एक्स टू एक्स फोर में, एक्स वन और एक्स थ्री को जीरो पुट तो two x two minus eight x four, two x two minus का eight x four which is equal to six, और दूसरी वाली इक्वेशन बनेगी फाइव एक्स टू माइनस का six x four, five x two minus का six x four which is equals to eight. तो छः दूनी बारह, तो यहाँ से भी क्या हो रहा है, देखो मैट्रिक्स बन रही दो माइनस का आठ, पाँच माइनस का छः which is not equal to zero. तो यहाँ से भी क्या मिल रहा है, बेसिक solution. यानी कि जब आप एक्स वन एक्स थ्री को जीरो पुट कर रहे हैं तो एक्स टू एक्स फोर अपन को क्या दे रहे हैं, बेसिक वेरिएबल दे रहे हैं। एक्स वन एक्स थ्री को जीरो पुट कर दिया, एक्स वन एक्स टू कर दिया, अब आप एक्स वन और एक्स फोर को जीरो पुट कर दो तो बचेगा एक्स टू और एक्स थ्री। तो एक्स टू वाले तो ये तो two x two five x two, अब एक्स थ्री का कोएफिशिएंट और देख लो, एक्स थ्री के हैं आपके थ्री एक्स थ्री और फोर एक्स थ्री, तो plus three x three plus four x three. तो देखो यहाँ से भी क्या हो रहा है, <clears throat> चार दूनी आठ और पाँच थ्री पंद्रह, यानी कि मैट्रिक्स दो तीन पाँच चार कैसा है, नॉन जीरो है, तो बेसिक solution आपको यहाँ से भी मिल रहा है। इसका मतलब x two x three gives basic solution. आपने क्या करा, आपने सबसे पहले एक्स वन एक्स टू को जीरो पुट करा, बेसिक solution मिल गया। अब मैंने देखो वैल्यू नहीं निकाली एक्स टू एक्स थ्री की, वो हो सकता है डिजनरेट है नो डिजनरेट, अपन की बात करने की बेसिक solution है या नहीं। एक्स टू एक्स फोर से मिल गया एक्स टू एक्स थ्री। अब अपना सेकंड केस कर लेते हैं कि एक्स टू एक्स थ्री को जीरो पुट करते हैं, तो जब एक्स टू एक्स थ्री तो x one x four, x one तो four x one minus eight x four, four x one minus का eight x four which is equal to six, और ये क्या है थ्री एक्स वन माइनस का six x four, three x one minus का सिक्स एक्स फोर। अब देखो ये चौबीस और ये चौबीस, तो फोर माइनस का एट, थ्री माइनस का सिक्स, तो यहाँ से डिटर्मिनेंट क्या आएगा, जीरो आएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक्स वन एक्स फोर है वो क्या नहीं दे रहे, does not give basic solution. तो यहाँ से आपको बेसिक solution नहीं मिलेगा। <clears throat> तो टोटल पांच केस हो गए, एक केस और बन गया, वो देख लेते हैं। जब एक्स टू एक्स थ्री को जीरो पुट करा, अब आप क्या करो एक्स टू एक्स फोर को जीरो पुट कर दो। जब आप एक्स टू एक्स फोर को जीरो पुट कर दो तो एक्स टू एक्स फोर को जीरो पुट करोगे तो एक्स वन एक्स थ्री बचेगा, फोर एक्स वन, देखो यहीं से लिख देता हूँ मैं, जब आप एक्स टू एक्स फोर को जीरो पुट करोगे तो किसने बनेगी four x one plus three x three, three x one plus four x three. तो यहाँ से देखो सोलह माइनस का नौ, तो नौ जीरो, इसका मतलब यहाँ से सॉल्यूशन मिलेगा, यानी कि आप ऐसा बोल सकते हो जब एक्स टू एक्स फोर को जीरो पुट करोगे तो x one x three give basic solution, तो यहाँ से बेसिक सॉल्यूशन मिलेगा। अब कौन सा केस बच गया, एक्स टू एक्स फोर को जीरो पुट कर दिया <clears throat> और अब एक बच गया एक्स थ्री एक्स फोर को जीरो पुट कर दो तो एक्स वन एक्स टू आ जाएगा। जब एक्स वन एक्स टू वाला केस बनेगा तो देखो एक्स वन एक्स टू वाला ये केस बनेगा तो बीस माइनस का तो यहाँ से भी क्या बनेगा, नॉन जीरो बनेगा, यानी कि मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि एक्स वन एक्स टू भी गिव्स बेसिक सॉल्यूशन। तो टोटल कितने बेसिक सॉल्यूशन मिल गए, दो तो यहाँ से मिल गए, एक ही मिल गया तीन, एक ही मिल गया चार और एक ही मिल गया पाँच, ये वाला एक नहीं मिला। तो देखो maximum number of basic solution कितने हो सकते थे, maximum number of basic solution equals to क्या होता है अपने four C two equal to six, but एक अपने को नहीं मिल रहा तो six minus one equals to five. इस केस में क्या होंगे, number of basic solution equal to five, तो अपने को कितने मिलेंगे, पाँच बेसिक सॉल्यूशन मिलेंगे। तो इसका ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, नन ऑफ दीज, यानी कि फाइव। सो आई होप आप ये बात समझ गए होंगे कि नंबर ऑफ बेसिक सॉल्यूशन कैसे निकालते हैं। lpp का पहला वीडियो जरूर देखें, उसमें अपने एक ट्रिक भी डिस्कस करिए तो वो भी समझ आ जाएगी। बट यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को कॉन्सेप्चुअली एक्सप्लेन करा है ताकि आपका कोई डाउट ही नहीं रहे। तो number of basic solution, degenerate solution, non degenerate solution, feasible solution से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट अपन ने देख लिए। अब एक इसकी एक और प्रैक्टिस सेशन या क्वेश्चन की क्लास लेंगे जिसमें अपन बात करेंगे convex set, convex function, concave function, ताकि आपका ये वाला पार्ट भी क्या हो जाए, कंप्लीट हो जाए और lpp का कोई भी क्वेश्चन आपका नहीं बचे। और ग्राफिकल मेथड lpp का अगर आप देखेंगे, फॉर्मुलेशन और ग्राफिकल मेथड, इसको वेरी कॉन्सेप्चुअल वे में अपन ने समझा है, जिसकी अपनी जो एप्लीकेशन पे क्लास है इसको आप दूसरी और तीसरी क्लास में एक्सप्लेन करा गया है, तो सेकंड और थर्ड क्लास जरूर देखें, वहाँ से आपको ये कॉन्सेप्ट भी क्या आ जाएगा, समझ आ जाएगा। तो lpp का टारगेट आप ऐसे रखिए चलिए कि पाँच से कम क्वेश्चन आने नहीं है, तो बीस प्लस नंबर आपको लेने कितनी देर में, लगभग तीन आर का काम है, तीन आर तो मैक्सिमम है, और एक पेज के आपको क्या बनेंगे, शॉर्ट नोट्स बनेंगे। तो one page three hour equal to बीस नंबर, बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, तो इसको आप फॉलो करो और इसी प्रकार से सारा सिलेबस आपका कवर हो जाएगा, कुछ भी नहीं बचेगा। और इस वीडियो में आप वॉइस के बारे में ज़रूर बताएं और ये वीडियो कैसा लगा इसके लिए भी कमेंट करें। So thank you.